हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल R D CLASSES की एक और नई वीडियो में। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी प्रश्न है। और इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को कुछ महत्वपूर्ण MCQ करा दिए थे, यदि उसको नहीं देखें तो उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से जा करके देख लीजिए। और आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए जो है पूरे अच्छे तरह से देखिएगा, तभी आपको बातें पूरी तरह से समझ में आएंगी। तो देखिए यहाँ पे हमारा खंड ब है, वर्णनात्मक प्रश्न है, उपखंड इसका क है। तो इसका पहला क्वेश्चन दिया है, गोलीय दर्पणों द्वारा परावर्तन के चिन्ह परिपाटी लिखिए। ठीक है, यानी कि जो गोली दर्पण होते हैं उनके परावर्तन के लिए जो चिन्ह परिपाटी होती है उसको हमको लिखना है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि चिन्ह परिपाटी का नियम क्या है। तो सबसे पहले तो हम लोग ये देखेंगे यहाँ पे कि ये हमारा चिन्ह परिपाटी होता है। देखिए इस तरह से चिन्ह परिपाटी का यूज किया जाता है। ये हमारा एक, एक गोली दर्पण है, ठीक है। इससे इधर दाईं ओर की जो भी दूरी होती है उसको प्लस में मापा जाता है, ऊपर जो भी दूरी होती है उसको प्लस में मापा जाता है। आपतित प्रकार की दिशा, ये यहाँ पे बाईं ओर की जो भी दूरी होती है माइनस में मापा जाता है। जो नीचे की ऊंचाई होती है उसे हम लोग माइनस में मापते हैं, ठीक है। ये बिंब जो है बाईं ओर रखते हैं हमेशा, वस्तु को जो हमेशा बाईं ओर रखा जाएगा, यानी कि वस्तु हमेशा माइनस में ली जाएगी। साथ ही में आपतित प्रकाश की दिशा में जो चीज़ें होंगी वो प्लस में ली जाएंगी और आपतित प्रकाश की विपरीत दिशा में जो चीज जो चीज़ें होंगी वो माइनस में ली जाएंगी। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका नियम क्या है। तो ये देखिए हमारा नियम है। पहला है इसमें कि बिंब सदैव दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है। इसका अर्थ है कि दर्पण पर बिंब से प्रकाश बाईं ओर से आपतित होता है, ठीक है। यानी कि बिंब यानी कि जो आपकी वस्तु है उसको हम लोग दर्पण के हमेशा बाईं साइड में रखेंगे, ठीक है। इसको हमेशा बाईं ओर रखेंगे। इसका मतलब है कि दर्पण पर जो आपतित प्रकाश आता है वो किधर से आता है, बाईं ओर से आता है, ठीक है। दूसरा है कि मुख्य अक्ष के समांतर सभी दूरियां दर्पण के ध्रुव से मापी जाती हैं, यानी कि मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी दूरियां होंगी उसको हम लोग दर्पण के ध्रुव से ही मापेंगे, ठीक है। तीसरा नंबर है मूल बिंदु में दाईं ओर मापी गई सभी दूरियां धनात्मक मानी जाती हैं, जबकि मूल बिंदु से बाईं ओर नापी गई सभी दूरियां ऋणात्मक मानी, यानी कि मूल बिंदु से जब हम बाएं साइड में जाएंगे, ठीक है, जैसे ये मान लीजिए कि हमारा यह है, तो इधर जब जाएंगे आप इधर जाएंगे तो ये सारे के सारे जो होंगी हमारी धनात्मक होंगी, ठीक है, ये दाएं साइड हो गया। और जब इस साइड आएंगे बाएं साइड, तो ये यहाँ पे सभी दूरियां क्या होंगी, ऋणात्मक होंगी। फिर इसी तरह से चौथा इसका है कि मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर, यानी कि जब हम ऊपर की तरफ जाएंगे तो जितनी भी दूरी मापेंगे वो धनात्मक होगी, और फिर इसी तरह से मुख्य अक्ष के नीचे की ओर जब हम जाएंगे तो जितनी भी दूरी नापेंगे वो ऋणात्मक होगी, ठीक है। तो फिर हम लोग बढ़ते हैं कि अपना अगला क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दो हमारा कि वायुमंडल में अपवर्तन किस प्रकार होता है, ठीक है, वायुमंडल में किस तरह से अपवर्तन होता है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते हैं, इसके बारे में हम लोगों को यहाँ पे उत्तर देना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग, जो हमारा ये जो है दूसरे का आंसर है।
कि वायुमंडलीय अपवर्तन क्या है, वायुमंडलीय अपवर्तन हम लोग किसे कहते हैं। तो बच्चों वायुमंडल में गर्म वायु तथा ठंडी वायु की परतें होती हैं, ठीक है, यानी कि जो वायुमंडल है उसमें जो वायु होती है वो असमान होती है, कहीं गर्म होती है तो कहीं ठंडी होती है, ठीक है। तो ठंडी वायु का जो अपवर्तनांक होता है वो गर्म वायु की तुलना में थोड़ा अधिक होता है, यानी कि जो ठंडी वायु होती है वो क्या होती है, सघन होती है, और जो गर्म वायु होती है वो विरल होती है, तो इसलिए ठंडी वायु का जो अपवर्तनांक होता है वो गर्म वायु की अपेक्षा अधिक होता है। तो इस कारण से क्या होता है कि वायुमंडल की इन परतों के कारण जो है प्रकाश में, प्रकाश में उत्पन्न अपवर्तन जो होता है उसे हम लोग वायुमंडलीय अपवर्तन कहते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पे माध्यम क्या होता है, चेंज हो जाता है। जब प्रकाश ठंडी, ठंडे, ठंडी वायु में रहेगा तो उसका अपवर्तनांक अधिक होगा, और जब गर्म वायु में आएगा तो उसका अपवर्तनांक कम हो जाएगा, यानी कि दो माध्यम बन जाएंगे। तो इस तरह से वहाँ पे प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा और इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं, वायुमंडलीय अपवर्तन कहते हैं, ठीक है। फिर हमारा इसमें अगला क्वेश्चन था कि जो तारे होता है टिमटिमाते हैं, मतलब तारे क्यों टिमटिमाते हैं परंतु ग्रह नहीं टिमटिमाते। ये क्वेश्चन जो इसी में, ये जो हमारा कुल चार नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, दो प्लस दो, दो नंबर वायुमंडलीय अपवर्तन के लिए और दो दो नंबर जो इस क्वेश्चन के लिए कि तारे टिमटिमाते हैं परंतु ग्रह जो है क्यों नहीं टिमटिमाते, ठीक है। तो बच्चे तारे टिमटिमाते हैं परंतु ग्रह नहीं टिमटिमाते हैं क्योंकि तारों की अपेक्षा ग्रह जो है पृथ्वी के निकट है, ठीक है। तारे जो होता है ना, तारे पृथ्वी से बहुत अधिक दूरी पे होते हैं, लेकिन जो ग्रह होते हैं वो तारे की अपेक्षा बहुत निकट होते हैं। तो इस कारण से क्या होता है कि ग्रह को जो है विस्तृत स्रोत माना जा सकता है, यानी कि जो आपका ग्रह है, कोई भी जो ग्रह है उसे हम एक बड़ा स्रोत मान सकते हैं, यानी कि बहुत बड़ी वस्तु है। परंतु तारे जो है अधिक दूरी पे होते हैं, तो अधिक दूरी पे होने के कारण क्या होता है, ये बहुत छोटे दिखाई देते हैं, तो इसलिए हम इनको एक बिंदु स्रोत मान लेते हैं, इन्हें बिंदु स्रोत की भांति व्यवहार करते हैं। तो और अधिक दूरी से जब प्रकाश आता है, तो अधिक दूरी से प्रकाश जब आता है तो वायुमंडल में जो होता है प्रकाश के अधिकांश भाग अपवर्त अपवर्तित हो जाता है, ठीक है, यानी कि प्रकाश के अधिकांश भाग का वायुमंडल में ही अपवर्तन हो जाता है। तो इस कारण से क्या होता है कि जो तारे होते हैं कभी चमकीला तो कभी जो है धुंधला प्रतीत होते हैं, और इसी क्रिया को हम लोग टिमटिमाहट कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन दिया है यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है इसको देखते हैं हम लोग। ये देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है, और क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि ये भी देखिए हमारा चार नंबर का क्वेश्चन है, इसमें दो क्वेश्चन है, एक और दो, दोनों दो दो नंबर के हैं। यहाँ पे दिया कि दो ओम, तीन ओम, छः ओम के तीनों प्रतिरोधकों को किस प्रकार जो है संयोजित करते हैं, करेंगे कि संयोजन का कुल प्रतिरोध नंबर एक चार ओम आ जाए और नंबर दो जो है एक ओम आ जाए। यानी कि हमारे पास तीन प्रतिरोध, एक दो ओम का है, एक तीन ओम का और एक छः ओम का है। इसको हमको इस तरह से संयोजित करना है कि एक बार इनका जो कुल प्रतिरोध है वो चार ओम हो जाए और फिर एक बार इनका जो कुल प्रतिरोध है वो एक ओम हो जाए। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इसको कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मान लेते हैं कि हम पहले क्वेश्चन के लिए कर रहे हैं, पहले क्वेश्चन में हमको चार ओम जो है आंसर लाना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा देखिए, इसमें आर वन बराबर दो ओम है, आर टू बराबर तीन ओम है और आर थ्री बराबर कितना है, छः ओम है। ये तीन प्रतिरोध हैं। इसमें हम लोग क्या करेंगे कि पह हम लोग आर टू और आर थ्री को जो है इनको समांतर क्रम में जोड़ देखिए आर टू और आर थ्री को समांतर क्रम में जोड़ लेंगे। अब फिर इनका जो तुल्य प्रतिरोध आएगा उसको आर वन के साथ हम लोग क्या करेंगे, श्रेणी क्रम में जोड़ लेंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए जैसे यहाँ पे दिखा है कि आर वन और आर आर थ्री को हम लोग क्या कर रहे हैं, समांतर क्रम में जोड़ ले रहे हैं। आर वन को और आर थ्री को जो हम लोग समांतर क्रम में जोड़ लेंगे। तो समांतर क्रम के लिए फार्मूला होता है एक बटे आर बराबर होता है एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus में एक बटे आर थ्री होता है। तो आर आर टू और आर थ्री कितना, तीन और छः है, तो लॉसा करेंगे तो यानी इसका जो कुल आंसर आएगा तीन बटे छः आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे आर के जो वैल्यू हो गई दो ओम हो गई, ठीक है। यानी इसका यहाँ से यहाँ तक का जो तुल्य प्रतिरोध है वो कितना हो गया, दो ओम हो गया। अब ये जो है ये पूरा मिल करके इसके साथ कैसे हो गया, श्रेणी क्रम में हो गया। तो आर वन और आर को हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, तो मान लेते हैं कि इसका जो तुल्य प्रतिरोध आ रहा है वो आर डैश आ रहा है। तो श्रेणी क्रम के लिए फार्मूला होता है हमारे पास कि आर डैश बराबर होगा आर वन प्लस आर. तो यानी कि ये आर भी दो आया है और आर वन भी दो है, तो दो और दो जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक है। यानी कि हम आर टू और आर थ्री को समांतर क्रम में जोड़ेंगे और फिर उसमें आर वन जो है श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे, तो इस तरह से उनका तुल्य प्रतिरोध जो है चार ओम आ जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर दो है इसी का, ठीक है, तीसरे का जो दो है, तो यहाँ भी आर वन दो ओम है, are to तीन ओम है, आर थ्री जो है छः ओम है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीनों को जो है समांतर क्रम में जोड़ लेंगे इस तरह से, ठीक है, तीनों को समांतर क्रम में जोड़ेंगे। तो जब समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो समांतर क्रम के लिए ये फार्मूला है एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री, तो एक बटे दो प्लस एक बटे तीन प्लस एक बटे छः हो गया। तो दो तीन और छः का लॉसा करेंगे तो छः ही होगा, ठीक है। फिर छः से यहाँ पे भाग देंगे दो तीन छः, तीन एक कम तीन, फिर तीन से भाग देंगे तीन दूनी छः, और फिर यहाँ दो में एक में गुणा करेंगे दो एक कम दो, फिर छः से भाग देंगे एक बार में, तो इस तरह से जोड़ेंगे तो छः छः हो जाएगा, यानी कि इसका जो आंसर होगा कितना हो गया, एक ओम हो गया, और यही हमको लाना था, ठीक है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है। देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम में अंगूठे की दिशा क्या निर्दिष्ट करती है, ठीक है, यानी कि दक्षिण हस्त अंगुष्ठ का जो नियम है उसमें अंगूठा जो होता है वो किसकी दिशा को दिखाता है, ठीक है। फिर आगे बोला कि यह नियम किस प्रकार, यह नियम जो किस प्रकार फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से भिन्न है, यानी कि फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम और इस नियम में किस प्रकार से भिन्नता है। किसी क्षैतिज शक्ति संचरण लाइन में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, यानी कि कोई स, आ, मतलब एक क्षैतिज, यानी इस तरह से तार है, क्षैतिज एक तार है, मान लेते हैं कि पूर्व है और ये पश्चिम है, तो पूर्व से पश्चिम की ओर जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके ठीक नीचे मान लेते हैं यहाँ पे और इसके ठीक ऊपर, यानी ये यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, इसके ठीक नीचे किसी बिंदु पे और फिर इसके ठीक ऊपर किसी बिंदु पे, यानी ऊपर और नीचे जो होगा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी इसको बताना है, ठीक है। फिर यहाँ पे अथवा करके भी एक क्वेश्चन है जिसमें बोला है कि vidhut motar का सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, यानी vidhut motar का सिद्धांत बताना, कार्यविधि बताना है और फिर साथ ही में बताना है कि vidhut motar में विभक्त वलय का क्या महत्व है। तो इन दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन को करना है, लेकिन हम आपको जो है दोनों क्वेश्चन का आंसर अभी बता देते हैं। यहाँ पे देखिए छः नंबर के क्वेश्चन है, तो देखिए दो नंबर जो है इस पर मिलेगा दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम में अंगूठे की दिशा निर्देश अंगूठा जो है किसकी दिशा, क्या चीज़ बताता है। दो नंबर जो है फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम और ये जो आपका अंगूठे का नियम है इसमें अंतर बताने के लिए, और दो नंबर इस पे मिलेगा इसकी दिशा बताने के लिए, जो चुंबकीय क्षेत्र है उसकी दिशा बताने के लिए, ठीक है। इसी तरह से ये भी छः नंबर का है, इसमें भी तीन चीज़ें हैं, vidhut motar का सिद्धांत लिखेंगे दो नंबर का, कार्यविधि लिखेंगे दो नंबर का, और फिर विभक्त वलय के बारे में लिखेंगे तो दो नंबर का, इस तरह से छः नंबर के, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो बच्चों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर चार का जो है ये आंसर है हमारे पास। तो देखिए दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम में जो होता है, अंगूठा जो होता है चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है, ठीक है। यानी दक्षिण हस्त अंगुष्ठ जो नियम है उसमें अंगूठा के किसकी दिशा को बताएगा, तो चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा। और उसमें जो दूसरा क्वेश्चन है कि दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम और फ्लेमिंग का जो वाम हस्त नियम है उसमें क्या अंतर है। तो देखिए जो दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है, ठीक है। यानी कि जो दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम होता है उसमें हम लोग चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, यानी कि अगर किसी भी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, और उस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है इसको बताने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि दक्षिण हस्त अंगुष्ठ का नियम यूज करते हैं, जिसमें अंगूठा जो होता है, अंगूठा जो है तार पे रखा जाता है और जो दिशा में, मतलब जिस दिशा में विद्युत धारा प्रवाहित होती है उस दिशा में अंगूठा रखा जाता है, ठीक है। तो जो हमारे अंगुलियों अंगुलियों का जो घुमाव होता है वो चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करता है। और लेकिन फ्लेमिंग का जो वाम हस्त का नियम है ये जो होता है चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा को बताता है। ये दोनों में अंतर है कि जो आपका दक्षिण हस्त अंगुष्ठ का नियम है वो क्या करता है, चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करता है, लेकिन जो फ्लेमिंग के वाम हस्त का नियम है वो क्या बता रहा है कि किसी भी चालक तार को यदि हम किसी चुंबकीय क्षेत्र में ले जाते हैं तो उस पर जो बल लगता है उसकी दिशा क्या होगी, बल की दिशा क्या होगी, ये बताता है, ठीक है। और तीसरा हमारा जो उसी में एक और क्वेश्चन था तो उसका जो ये आंसर होगा कि विद्युत धारा, जैसे विद्युत धारा जो है पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित हो रही है, ठीक है, तो तार के ठीक नीचे और ठीक ऊपर किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होगी वो तार के लंबवत तल में दक्षिणावर्त होगी, ठीक है ना। यानी कि हमारी जो विद्युत धारा अगर इधर से प्रवाहित हो रही है पूर्व से पश्चिम की ओर, तो ऊपर या नीचे अगर हमको किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बतानी है तो हर बिंदु पे, यानी ठीक है, ऊपर वाले पे भी नीचे वाले पे भी, किसी भी बिंदु पर जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी वो तार के लंबवत तल में दक्षिणावर्त होगी, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे आगे हम जो है अथवा करके जो हमारा क्वेश्चन था vidhut motar के बारे में है। तो vidhut motar के बारे में देखिए, vidhut motar का सिद्धांत है यहाँ पे, vidhut motar का सिद्धांत क्या है, यानी कि जो vidhut motar है वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है। तो देखिए ये हमारा जो है कि जब कोई चालक है, जब चालक तारों से बनी किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, ठीक है, अगर कोई चालक तार से बनी कोई कुंडली है, आयताकार कुंडली है, तो उसमें अगर हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो वह चुंबकीय द्विध्रुव की भांति व्यवहार करती है, ठीक है। यानी उसमें जैसे चुंबक के दो ध्रुव होते हैं उसी तरह से, यानी कि दक्षिण ध्रुव और उत्तर ध्रुव होता है, ठीक उसी तरह से उस कुंडली में दो ध्रुव हो जाते हैं, दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव, ठीक है।
यदि कुंडली घूमने के लिए स्वतंत्र हो तो, यानी अगर कुंडली घूमने के लिए स्वतंत्र हो और उसको किसी चुंबकीय अक्ष क्षेत्र रेखाओं के अनुदिश होने के लिए कुंडली घूम जाती है, ठीक है, यानी कि अगर आपकी कुंडली घूमने के लिए स्वतंत्र है तो वो क्या होगी कि कुंडली जो होगा, कुंडली का जो चुंबकीय अक्ष होगा वो जो क्षेत्र के अनुदिश होने के लिए क्या होगा, घूम जाएगा, ठीक है। यानी कि जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास इस तरह से कोई एक आयताकार कुंडली है, ठीक है, और इसको हम लोग किसी चुंबकीय क्षेत्र में, यहाँ पे दो ऐसे चुंबक रखे गए हैं, जो चुंबक इधर और इधर दोनों तरफ रखे गए, रखा गया है। तो जब इस, इसमें हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो इसमें विद्युत धारा जब प्रवाहित करते हैं तो इसमें भी चुंबक का गुण आ जाता है, जिस वजह से इसके दो ध्रुव हो जाते हैं, एक उत्तरी ध्रुव एक दक्षिणी ध्रुव हो जाता है। ऑलरेडी यहाँ पे दो चुंबक है, इनके दो ध्रुव हैं, एक उत्तरी एक दक्षिणी है। तो उत्तर से दक्षिण की तरफ बल रेखाएं निकलती हैं, उत्तर से दक्षिण की तरफ दिशा होती है। तो ये कुंडली जो, जो कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र है और ये जो चुंबक लगे इनका जो चुंबकीय क्षेत्र है वो एक दूसरे के लिए अनुदिश होना चाहेंगे। तो अगर ये कुंडली घूमने के लिए स्वतंत्र है तो घूम करके जो होगा क्या होगी कि उसके अनुदिश हो जाएगी, ठीक है। तो इस स्थिति में आ जाने पर कुंडली रुक जाती है, यानी एक बार जब घूम जाएगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में आ जाएगी, तो फिर क्या होगी, कुंडली क्या होगी, रुक जाएगी। लेकिन यदि हम धारा की दिशा फिर बदल दें, यदि धारा की दिशा को हम लोग बदल देते हैं तो कुंडली की ध्रुवता बदल जाती है, यानी कि फिर उसका जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव है वो भी बदल जाएगा। तो फिर वो क्या होगी, इसी तरह से जो चुंबक है वहाँ पे उसके अनुदिश आने के लिए क्या होगी, फिर घूम जाएगी। तो इस तरह से हमारी जो कुंडली है वो घूमती रहती है। तो ये हमारा जो है vidhut motar का सिद्धांत है। इसको आप लोग जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर इसके बाद हमारा जो है vidhut motar की कार्यविधि बताना है कि vidhut motar किस तरह से कार्य करता है। तो जो vidhut motar में जो बैटरी लगी होती है, जब बैटरी से कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, यानी कि जो भी कुंडली है, कुंडली में जब बैटरी के माध्यम से हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से हम लोग देखते हैं कि कुंडली की भुजा ए बी और सी डी पर बराबर परंतु विपरीत दिशा में दो बल कार्य करने लगते हैं, ठीक है। यानी कि जब हम कुंडली को, जब हम किसी भी कुंडली में बैटरी के माध्यम से विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो चूंकि वो चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखी गई है, इस वजह से उनकी भुजाओं ए बी और सी डी पर जो है दो बराबर बल लगते हैं, लेकिन दोनों की जो दिशा होती है वो विपरीत होती है, और इसको हम लोग ज्ञात करते हैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से। अब ये दोनों बल क्या करते हैं कि एक युग्म बनाते हैं और इस कारण से कुंडली क्या होती है, वामावर्त दिशा में घूमने लगती है। और ये दोनों बल क्या करेंगे कि एक युग्म बना लेंगे, यानी दोनों भी एक दूसरे के विपरीत लग रहे हैं इसलिए एक युग्म बना लेते हैं, और इस वजह से क्या होती है, कुंडली जो होती है वो वामावर्त घूमने लगती है। तो कुंडली के साथ उसके सिरों पर लगी विभक्त वलय भी घूमने लगती है, ठीक है। कुंडली को जो है विभक्त वलय के साथ जोड़ा गया होता है, तो कुंडली जैसे जैसे घूमती है विभक्त वलय भी घूमने लगता है, और इन विभक्त वलयों की मदद से जो है धारा की दिशा इस प्रकार रखी जाती है, ठीक है। तो ये जो विभक्त वलय घूमते हैं इसी के सहायता से हम लोग क्या करते हैं कि धारा की दिशा को इस तरह से रखते हैं कि कुंडली पर बल युग्म लगातार एक ही दिशा में कार्य करे, यानी कि हमको धारा की दिशा इस तरह से रखना है कि जो बल युग्म की दिशा है वो निरंतर एक ही तरह से बनी रहे और कुंडली जो है एक ही दिशा में हमेशा घूमती रहे, यानी कि हमेशा कुंडली जो है इस तरह से घूमती रहेगी, ठीक है।
अब यहाँ पे आगे दिया था कि विभक्त वलय का जो है क्या महत्व है, vidhut motar में जो होता है विभक्त वलय का क्या महत्व है। तो यहाँ पे देखिए विभक्त वलय का क्या महत्व है कि vidhut motar में जो होता है विभक्त वलय दिक परिवर्तक का कार्य करता है, दिक परिवर्तक मतलब दिशा परिवर्तक का कार्य करता है, और इसकी सहायता से हम लोग कुंडली में प्रवाहित धारा की दिशा को लगातार बदलते रहते हैं, ठीक है। यानी जैसा कि यहाँ ऊपर मैंने बताया है कि जब धारा की दिशा यदि हम नहीं बदलेंगे तो कुंडली की ध्रुवता नहीं बदलेगी, और जब ध्रुवता नहीं बदलेगी तो उस पर जो, जो बल लगता है, ठीक है, बल जो होगा हमेशा चेंज होते रहेगा। तो बल की दिशा को लगातार एक समान बनाए रखने के लिए क्या करते हैं कि ये जो विभक्त वलय होता है वो धारा की दिशा को लगातार बदलते रहता है, जिससे उस पर लगने वाले बल की दिशा समान बनी रहती है। यानी कि इस वजह से कुंडली पे जो बल लगता है वो समान बना रहता है, और कुंडली क्या करती है, एक ही दिशा में घूमती रहती है, यानी एक ही दिशा में इस पे बल लगता है और इस तरह से कुंडली हमेशा घूमती रहती है। तो ठीक है बच्चों, तो और भी क्वेश्चन है जिनको अगले वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा। और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए, और साथ ही में यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे हम जो भी नई वीडियो भेजें आप तक आसानी से पहुँच सके।